हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है कृतिका's किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर की सब्ज़ी। सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल डाल देंगे। मैंने यहाँ सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाने के बाद इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा चटकने लगा है, अब इसमें एक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम और हाई के बीच में रखिएगा। अब इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए पका लेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस हल्का सॉफ्ट होने तक पकाना है। अब इसमें तीन कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। एक चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन ऐड करेंगे। इन सभी को दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए पका लेंगे ताकि जो लहसुन कच्चापन और स्मेल वो चली जाए। इसके बाद इसमें एक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर के साथ ही में इसमें आधा कप हरा मटर ऐड करेंगे। यहाँ मैंने फ्रेश हरे मटर का इस्तेमाल किया है। अगर आप फ्रोज़न हरे मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो टमाटर के गलने के बाद उसे ऐड करें। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। अब इस मिक्सचर को ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। आप चाहें तो बीच में इसे एक बार चला भी सकते हैं। लगभग चार मिनट बाद ढक्कन हटा देंगे। जो मटर है वो थोड़े से पक गए और जो टमाटर है वो थोड़े गल गए हैं। अब इसके बाद इसमें तीन उबले हुए आलू ऐड करेंगे। आलू को इसमें मैश करके ऐड करना है। आप चाहें तो उबले आलू के छोटे छोटे पीसेस कट कर लें, उसके बाद इसमें ऐड करें। आपको जो भी आसान और सही तरीका लगे आप वैसे आलू को ऐड करें। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। दो चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और इसमें एक चम्मच सब्जी मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास सब्जी मसाला ना हो तो आप इसकी जगह आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये मिक्सचर थोड़ा ड्राई है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि जो मसाले वो जले ना। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें आपको जैसी ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड करेंगे। जैसे मुझे थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी पसंद है इसलिए मैं आधा कप पानी ऐड कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड करें। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस सब्जी में थोड़ा सा कलर लाने के लिए मैं इसमें एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें वरना स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सात से आठ मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। लगभग आठ मिनट बाद ढक्कन हटा देंगे और इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी और बढ़ा सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करिएगा वरना ये जो ग्रेवी है बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी। लास्ट में इसमें थोड़ी धनिया पत्ती ऐड करेंगे और गैस को बंद कर देंगे। और इसी के साथ आलू मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। इसे आप रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बच्चों बड़ों हर किसी को बहुत पसंद आएगा। ये देखिए इस सब्ज़ी का कलर बहुत बढ़िया आया है और ठंडियों में तो फ्रेश मटर बहुत आसानी से मिल जाते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।